नमस्कार, मैं हूं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बांका पर्यटन स्थलों के बारे में। बिहार के जिलेवार पर्यटन स्थलों के बारे में बताने की कड़ी में आज बारी है बांका जिले की। बिहारी पहचान में शामिल बांका का एक अर्थ अनोखा भी होता है। इस अनोखापन को अपने गोद में समेटे है ये जिला। चलिए एक नजर डालते हैं इस जिले की प्रमुख पर्यटन के पहचान पर। सबसे पहला है लखदीपा मंदिर। इस मंदिर का एक गौरवशाली इतिहास रहा है। यह मान्यता है कि प्राचीन समय में यहाँ एक लाख द्वीप जलाए जाते थे। कहा जाता है कि इस मंदिर में भगवान राम ने स्वयं को मधुसूदन के नाम से स्थापित किया है। इतिहासकारों का मानना है कि मंदिर पर्वत स्थित लखदीपा की बनावट दक्षिण भारत जैसी है और यहाँ के मंदिरों को देखकर लगता है कि यह जगह मंदिरों का एक समूह रहा होगा। अगला है पाप हरनी। यह एक तालाब है जो कि मदार पर्वत पर स्थित है। इसे पापहरनी के रूप में इसीलिए जाना जाता है क्योंकि कहा जाता है कि कर्नाटक के एक कष्ट पीड़ित चोलवंशीय राजा ने मकर संक्रांति के दिन इस तालाब में स्नान किया, जिसके बाद से वे स्वस्थ हो गए थे। इसे मनोहर कुंड के नाम से भी जाना जाता है। इस तालाब के बीच में लक्ष्मी विष्णु मंदिर स्थित है। अगला हम बात करेंगे मदार पर्वत के बारे में। सात सौ फीट ऊंचे इस पर्वत के बारे में पुराणों और महाभारतों में कई कहानियां प्रचलित है। माना जाता है कि इस पर्वत से समुद्र मंथन हुआ था। अगर आप मंदार पर्वत जाते हैं तो आप पापहरनी और लखदीपा मंदिर भी घूम सकते हैं, जो कि वहीं पास में स्थित है। इसी कड़ी में आगे हम बात करेंगे ज्येष्ठ गौरवनाथ की। ज्येष्ठ गौरवनाथ एक शिव मंदिर है जो चांदन नदी के पश्चिम में एक पहाड़ी पर स्थित है। अक्सर शिवरात्रि को यहाँ मेले का आयोजन होता है। रजौन प्रखंड के रुपसा गांव में काली मंदिर और मां दुर्गा की प्राचीन मंदिर है। इसके अलावा चितेश्वर नाथ मंदिर चुटिया ग्राम में है। यहाँ पर एक गुफा है और पत्थरों पर रथ के पहिए के निशान भी देखने को मिलते हैं। माना जाता है कि यहाँ कभी प्राचीन समय में युद्ध हुआ था। आगे हम बात करेंगे बौंसी मेले की। बौंसी मेले की पहचान काफी प्राचीनतम है। पंद्रह दिनों तक लगने वाले इस मेले के अंत में लोगों की भीड़ जमा रहती है। मकर संक्रांति पर आयोजित होने वाले इस मेले की खासियत यह है कि यह धार्मिक और सांस्कृतिक रूप से लोगों से जुड़ा हुआ है। यह मंदार मेले के नाम से भी जाना जाता है। आगे हम बात करेंगे श्रावणी मेला के। हिंदू धर्म में सावन महीना काफी पवित्र माना जाता है। इसमें शिव भक्त भगवान शिव की आराधना करते हैं और भगवान शिव की गंगा जल चढ़ाते हैं। सुल्तानगंज से देवघर तक पैदल यात्रा करते हैं। एक सौ पाँच किलोमीटर की इस यात्रा में चौसठ किलोमीटर बांका में पड़ता है और पूरा एक महीना इस मार्ग से मेला जैसा दृश्य रहता है। आगे हम बात करेंगे भगवान मधुसूदन की रथ यात्रा के बारे में। भगवान मधुसूदन की रथ यात्रा बड़े ही हर्षोल्लास के साथ निकाली जाती है और इसमें पचास हजार से ज्यादा श्रद्धालु आते हैं। ऐसी मान्यता है कि मंदार क्षेत्र में पाँच सौ सालों से रथ यात्रा का इतिहास रहा है। चैतन्य महाप्रभु ने इस रथ यात्रा को यहाँ पर आरंभ कराया था, जो आज भी अनवरत जारी है। आदिवासी संस्कृति, हस्तशिल्प, हथ करधा के लिए भी इस जिले का उल्लेख होता है। ढेरों पर्यटक स्थल इस क्षेत्र की शोभा बढ़ाने के साथ साथ यहाँ की संस्कृति सैलानियों के दिलों को रोमांच से भर देती है। तो दोस्तों, आज हमने आपको बिहार के पर्यटन स्थल को बताने के क्रम में बांका की सैर कराई है। अब अगले वीडियो में हम आपको बिहार के दूसरे जिले के बारे में बताएंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आप इस जिले में रहते हैं या आपने कभी इस जिले का भ्रमण किया है तो आपके अनुसार सबसे मशहूर चीज यहाँ की कौन सी है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।